भारत पहले वॉल्ट टेस्ट चैंपियंशिप की शुरुआती सीरीज के लिए वेस्ट इंडीज का दौरा करेगा ICC ने आज 2018 से 2023 तक के लिए भविश्य का दौरा कारिक्रम FTP जारी करके इसकी घोशना की ICC ने अपने बयान में कहा कि भारत WTC की तहत दो टेस्ट मैचों की सीरीज के लिए प्यारे भी आई देशों का दौरा करेगा कुल मिलाकर चोटी की नौटी में बॉल्ट टेस्ट चैंपियंशिप में भाग लेंगी यह चैंपियंशिप 15 जुलाई 2019 से 30 अपरे 2021 तक चलेगी West Indies के खलाफ सीरीज वर्ल कप 2019 के तुरंट बाद शुरू हो जाएगी इस दौरे में भारती टीम 3 वरड़े और इतने ही टीड़ट मैच भी खेलेगी भारत इस साल के आखिर में 3 टेस्ट, 5 वरड़े और 3 वरड़े के लिए West Indies की मिजबानी करेगा वर्ल्ट चैंपियंशिप में भारत का दूसरा प्रतिद्वन्जवी दक्षिन अफरिका होगा जिसकी वेह 3 टेस्ट मैचों के लिए मिजबानी करेगा ये घरेलू सीरीज अक्टूबर 2019 में होगी जिसके बाद बांगलादेश के खिलाफ फिक और सीरीज खेली जाएगी बांगलादेश 2 टेस्ट मैच और 3 टीटट अंतराश्ट्रिये खेलने के लिए भारत का दौरा करेगा भारत की बाल्ट टेस्ट मैचों के लिए इंगलन की मिजबानी करेगा उमीद के मुताबे भारत और पाकिस्तान बाल्ट टेस्ट चैम्पिनच्ट की कोई सीरीज नहीं रखी गई है लेकिन फिर भी वे फाइनल में भिड़ सकते हैं कुल्मिला का भारत वर्ल्ट टेस्ट चैम्पिनट्रिट के तहट 18 टेस्ट माच खेलेगा तथा इन में से 12 माच और ंश्टिलिया दप्शन अफ्रिका और इंगलंड के खलाप होंगी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियन्ट्रिप के अलावा टेस्ट खेलने वाले बारादेश और निदरलांड तेरह टीमों की वनड़े लीग में भी भाग लेंगे जो एक मई 2020 से 31 मार्च 2022 तक खेली जाएगी तथा सभी टीमें दो साल के अंदर आपसी सहमती से चुने गए प्रतिद 2023 वर्ल्ड कप के लिए क्वालिप फायर का काम करेगी मेशबान भारत और एकतीस मार्च 2022 तक वनड़े लीग में 7 स्थानों पर रहने वाली टीम वर्ल कप 2023 के लिए सीधे क्वालिप फायर के लिए ICC WCW क्वालिप फायर के जरिये दूसरा मौका मिलेगा यदि दोस्तों आपको हमारे दुवारा बताई गई जानकारी पसंद आई हो यह इस वीडियो को जायदा से जायदा शेयर करे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो में तब तक जुड़े रहे हमारे साथ